हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। अगर आप लोग स्वास्थ्य के साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो दूसरे लोगों तक जरूर पहुंचा दीजिएगा ताकि इसका लाभ दूसरे लोग भी उठा सके। जब भी समय मिले ताली जरूर बजाइएगा, जब भी समय मिले कस करके खिलखिला करके जरूर हंसिएगा। ये सबसे बड़ा योग है। ये करने के बाद अभी आप लोग, बहुत लोग आज ये इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को मैं बाह्य प्राणायाम करने का तरीका बताऊंगा और बाह्य प्राणायाम कैसे करते हैं और उसके लाभ क्या है, इसकी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो बाह्य प्राणायाम में तीन बंद लगते हैं। सबसे पहला हमारा जालंधर बंद गले के पास से लगाया जाता है। कैसे लगाया जाता है मैं आपको जानकारी दूंगा कि गले से जालंधर बंद कैसे लगाते हैं, पेट से उड्डयन यान बंद कैसे लगाते हैं और अपने मल द्वार के पास से मूल बंद कैसे लगाते हैं। ये तीन बंद लगते हैं और बाह्य कुंभक लगते हैं। ये एक कुंभक बाह्य कुंभक का प्रयोग करते हैं और तीन बंध का प्रयोग करते हैं। तो कैसे करते हैं इसकी जानकारी दूंगा। तो आप किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठ जाएं, आप जैसे भी बैठना चाहते हैं वैसे बैठ जाएं। सबसे ज्यादा अमूमन सबसे अच्छा बोलते हैं सुखासन। जो जिन लोगों का घुटने में दर्द रहता है वो लोग भी सुखासन में बैठ सकते हैं, कोशिश कर सकते हैं। नहीं कर सकते, जो लोग नहीं बैठ पाते वो उसको पैर को खोल करके भी कर सकते हैं। तो आप लोग को बैठने का ये फंडा नहीं कि भाई मैं बैठ नहीं सकता तो बाह्य प्राणायाम नहीं कर सकता। आप चेयर पे बैठ करके भी इसका लाभ उठा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है बाह्य प्राणायाम का कि मल और मूत्र से जुड़ी हुई चीज आपके क्योर होते हैं। सीधी सी बात आप ध्यान रखिएगा कि इन लोगों को पाइल्स वगैरह की समस्या हो या यौन संबंधी समस्या हो या आपके किसी भी तरह का वृक्ष से संबंधित कोई समस्या हो तो आपके इससे ठीक होते हैं। क्यों ठीक होते हैं उसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। सबसे बड़ी बात है कि बाह्य प्राणायाम में देखने वाली बात पहले कैसे करते हैं पहले आप सुन लीजिए, और कैसे ये लाभ करते हैं इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो सबसे पहले हमको क्या करना होता है कि किसी ध्यानात्मक आसन में बैठ जाते हैं। फिर श्वासों को क्या करते हैं, पूरी श्वासों को बाहर निकालते हैं और बाहर निकालने के बाद श्वासों को बाहर रोक देते हैं। श्वास बाहर रोक दिया आपने, इसके बाद पेट को अंदर करते हैं और ऊपर की तरफ खींच लेते हैं। जैसे मैं करके आप लोगों को दिखाता हूं कि कैसे करना है आप लोगों को। तो सबसे पहले हमने क्या किया, श्वासों को बाहर निकाला।
कहने का अर्थ है कि पहले श्वासों को हमने बाहर निकाला, श्वासों को रोक दिया, इसको बोलते हैं बाह्य कुंभक। श्वास को बाहर निकालकर रोकने की क्रिया को योग के भाषा में बाह्य कुंभक बोला जाता है, पहला काम। दूसरा काम पेट को अंदर खींचना है। तीसरा काम आपको ऊपर की तरफ अपान वायु चलता है हमारा, ये नाभि से वो मल द्वार तक ये हमारा अपान वायु चलता है। तो अपान वायु को क्या करना है, जब आप ऊपर खींचेंगे अपान वायु को तो आपका जो मल द्वार है वो अंदर की तरफ खींचेगा, ऊपर की तरफ खींचेगा। तो आपके मल और मूत्र से जो समस्या हमने आपको बताया कि क्योर होता है, तो वो सारी चीजें पार्ट्स क्या हो गया, ऊपर की तरफ आपका खींच गए। प्राण वायु आपके जो अपान वायु है वो ऊपर की तरफ खींच गए। यथासंभव जितना देर आप बाह्य कुंभक का इस्तेमाल कर सकते हैं, श्वास रोक सकते हैं। गले से अगर आपने श्वास को रोका है तो इसको बोलते हैं जालंधर बंध। पेट को आपने अंदर करके रखा है तो यहां से बोलते हैं उड्डयन बंध। और मल द्वार को आपने ऊपर खींच करके रखा है तो इसको बोलते हैं मूल बंध। तो त्रिबंध इसीलिए बोला जाता है कि त्रिबंध के साथ अगर कोई बाह्य प्राणायाम करता है तो बहुत सारी चीजें पेट से जुड़ी हुई समस्या तो आपकी ठीक होती ही होती है कि पेट से जुड़ी हुई जैसे गैस, कब्ज, एसिडिटी, इसमें तो राहत मिलता ही है। साथ ही साथ आप देखिए कहां कहां फर्क पड़ता है। श्वास आपने बाहर रोका है तो ऊर्जा की खपत ज्यादा बढ़ गई, श्वास तो ले नहीं रहे हैं, श्वास को आपने बाहर निकाल करके और रोक दिया है तो आपके फेफड़े पूरे क्या हुए रखे हैं, पूरे पिचके हुए हैं। जब भी समय मिलेगा तो आपकी जो ब्रीदिंग होगी, जो श्वास लेने की जी कैपेसिटी होगी वो ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि आपने श्वास बाहर निकाला था और श्वास को आपने रोके हुए था, यथासंभव जितना देर आपसे हो सका था। इसके बाद जैसे ही आप श्वासों को लेंगे तो पहले से ज्यादा श्वास लेंगे तो आपके फेफड़े भी इससे क्या हो रहे हैं, प्रभावित हो रहे हैं, ज्यादा श्वास, ज्यादा प्राण वायु आपके फेफड़े में जा रहे हैं। इस चीज का ध्यान रखिए तो हमारे फेफड़े भी स्वस्थ हो रहे हैं। पेट पे पूरा खिंचाव पड़ रहा है तो आपके पेट से जुड़ी हुई समस्या भी आपकी दूर हो रही है। और आप बार बार यही सी चीज को मान लीजिए कम से कम दस बार, इसको दस बार भी कर सकते हैं आप। इसकी अभ्यास आप जितना करेंगे इससे नुकसान नहीं होने वाला है, लेकिन कम से कम पांच सात तो जरूर करें, पांच सात बार जरूर इसका अभ्यास जरूर करना चाहिए। और जिन लोगों को मल और मूत्र से जुड़ी हुई समस्या से ज्यादा परेशानी है वो लोग ग्यारह बार भी कर सकते हैं इसका अभ्यास। तो आप लोग देख लिया कैसे करना है, फिर एक बार मैं करके आप लोग को दिखा रहा हूं कि करना क्या है आप लोगों को। श्वासों को पहले बाहर निकालेंगे, और फिर यही काम आपको कंटिन्यू करते रहना है। आप अपनी सामर्थ्य बढ़ाते जाएं और इसका अभ्यास आप करते जाएं। तो इसी का नाम है बाह्य प्राणायाम। और त्रिबंध के साथ करते हैं तो ज्यादा लाभ मिलेगा और विशेष कुछ नहीं है। यौन शक्ति बढ़ती है। ये जवान लड़कों के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है। जो लड़के का, बहुत सारे लड़के कंप्लेंट करते हैं कि मुझे नाइटफॉल की समस्या हो रही है, धात की समस्या हो रही है, या बार बार रुक रुक करके पेशाब आ रहा है, इस तरह की तमाम समस्या आ रही है। लेडीजों में भी ये सारी समस्या काफी आ रही है। ये योनिभ्रंश हो गया, गुदाभ्रंश हो गया, तो इन सारे चीजों को वो क्या करता है, क्योर करता है। इसे बोलते हैं बाह्य प्राणायाम। तो प्राणायाम तो बहुत सारे हैं, लेकिन वीडियो हमारी ज्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए मैं इस वीडियो को कम करता हूं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो और इस तरह की जानकारी आप लोगों को और भी चाहिए और हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे अभी तक अगर हमारे चैनल के लिए नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और दूसरे लोगों तक जरूर पहुंचाइएगा, ताकि आप इसका लाभ लीजिए, दूसरे लोगों को भी लाभ दीजिए। चूंकि योग और आयुर्वेद को जितना बांटेंगे और इसका जितने लोग लाभ उठाएंगे उतने लोग उसकी जो है आशीर्वाद आप लोगों को मिलेगी। तो इस पुरुषार्थ में आप लोग भी मेरा साथ जरूर दें। अगर हो सके तो साथ ही साथ दो क्रिया भी आप लोग को इस वीडियो में मैं करके बता दे रहा हूं कि जैसे अग्निसार क्रिया कैसे करते हैं। तो अग्निसार क्रिया करने के लिए क्या करते हैं, हम श्वासों को बाहर निकाल लेते हैं। श्वासों को क्या करते हैं, बाहर निकाल लेते हैं और पेट को अंदर घींचते हैं और ढीला छोड़ते हैं। कैसे करते हैं? बार बार अगर यही क्रिया करने से आपके बड़े से बड़े पेट वाले भी इसका बार बार मंथन होने से, ऐसा बार बार मंथन होने से क्या होगा कि जो मोटे पेट वाले की भी चर्बी यहां से गलती है और शरीर से सबसे ज्यादा अगर फैट आता है तो यहीं पर आता है, ठीक है। और ये एक तो ये अग्निसार क्रिया है, साथ ही साथ नौली क्रिया का भी अभ्यास आप कर सकते हैं। श्वासों को बाहर निकाल करके और उसे संकुचित करना होता है नौली क्रिया में।
तो इस प्रकार से आप लोग नौली क्रिया भी कर सकते हैं, अग्निसार क्रिया भी कर सकते हैं। तो आप लोग इसका अभ्यास करें और अपने पेट की चर्बी को घटाएं, क्योंकि सबसे ज्यादा चर्बी हमारे पेटों में होती है। शरीर में मोटापा मोटापा आने से बहुत सारी बीमारियां आती है और जितने आप एक्सरसाइज करते हैं, जितने आप योगा करते हैं, उससे क्या होता है कि आपके शरीर की जो चर्बी है वो गलती है और बाहर निकलती है। तो आप इस चर्बी को, जो एक्स्ट्रा चर्बी, चर्बी तो होना ही चाहिए शरीर में, बट एक्स्ट्रा चर्बी को जरूर गलाएं ताकि आप का शरीर स्लिम रह सके, स्वस्थ रह सके और अपने उम्र से कम दिखने का प्रयास करें। तो जो लोग ज्यादा उम्र के लोग भी इस चीज को करेंगे, अगर मान लीजिए कि हमारे जैसा दिखना चाहते हैं तो आप पचपन में भी हमारे जैसा दिख सकते हैं। ये अपनी अनुभव बता रहा हूं मैं, दूसरे की अनुभव नहीं बता रहा हूं, क्योंकि मैं यही करता हूं और जो करता हूं वही आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। अगर आप लोगों को लगता है कि मैं स्वस्थ हूं तो आप लोग जरूर हमारे रूटीन को जरूर फॉलो करें और अपने दिनचर्या में योग को जरूर शामिल करें। धन्यवाद। ओम।